हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप लोग? होपफुली सब अच्छे होंगे और सेफ होंगे। नाउ आज हमारा रहेगा लेक्चर फोर। कौन सा सब्जेक्ट है भाई हमारा? आज भी हमारा सब्जेक्ट रहेगा Chemistry. तो Chemistry सब्जेक्ट का हमारा आज है लेक्चर नंबर फोर। इससे पहले हम उन्होंने हम लोगों ने लेक्चर वन, लेक्चर टू और लेक्चर थ्री कंप्लीट कर लिया है। पिछले तीन लेक्चर से हम लोग top fifty very very important question discuss कर रहे हैं, अपना प्रैक्टिस कर रहे हैं। जिसको नहीं आता वो अपना समझ रहा है और जिसको आता है उसका रिवीजन हो रहा है। और जितने भी क्वेश्चन हैं सारे के सारे आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि ये सारे प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन हैं, यानी कई सालों से रिपीट हो रहे हैं और बहुत ज़्यादा चांस है कि इस बार भी आपका आ जाए। तो इस वजह से आज का सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जा रहा है। तो गुड इवनिंग सभी को, और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करो और लाइक तो ज़रूर करो, जितने लोग हो सब लोग लाइक करो और लाइव चैट में अपना नाम वगैरह सब कुछ लिख दो, ठीक है। तो बढ़ते हैं आज का हमारा ये धमाकेदार सेशन स्टार्ट करते हैं, जो कि हमारा है पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा Chemistry टॉप फिफ्टी महत्वपूर्ण प्रश्न। और आज का सेशन लेने के बाद आपको हंड्रेड परसेंट सरकारी कॉलेज मिल जाएगा और हंड्रेड परसेंट क्या, मैं तो आपको बोलता हूँ टॉप के कॉलेजेस भी आप पा सकते हो अगर अच्छे से डेली आप यहाँ पे सेशन अटेंड करते हो जितने भी हमारे हो रहे हैं। सो, सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारा है उसको करने से पहले हम लोग बात कर लेते हैं अपने ये जो हमारा मोबाइल एप्लीकेशन है। तो ज़्यादा नहीं, इसके लिए हम लोग दस पंद्रह सेकंड बस बात करेंगे, ठीक है। तो हमारा जो मोबाइल एप्लीकेशन है जो कि जिसका नाम है Pandey ji Technical, इसको आप प्ले स्टोर पे जाके सर्च कर सकते हो और वहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड करो। इसके अंदर कई प्रकार के आपको बेनिफिट्स मिलेंगे, जैसे कि लाइव क्लासेस मिलेंगे, लाइव टेस्ट मिलेंगे, पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, फ्री क्लासेस मिलेंगे और पेड क्लासेस मिलेंगे। तो इस वजह से आपका ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और टेस्ट वगैरह आपका जो यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे हो वो तो हो ही रहा है, वहाँ पे जाके अपना टेस्ट दे के आप देख सकते हो आपकी रैंक क्या है, सब कुछ ऑल ऑफ दैट, ठीक है। तो इस वजह से आपका ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मेक श्योर आप जाओ डाउनलोड करो और फिर आओ क्लास लो, लेकिन क्लास के बाद ही करना डाउनलोड, अगर नहीं किए हो तो। अभी अपना क्लास स्टार्ट करते हैं। तो चलते हैं भाई हम अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है भाई? पहला क्वेश्चन है, देखते हैं, हम्म, किसको किसको आता है आप बताते जाओ आंसर पढ़ पढ़ के, मैं तो बत, बो, मैं बोल तो रहा ही हूँ। तो पहला क्वेश्चन है, पीतल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु में रंगहीन हो जाता है? बताओ। जो हमारा पीतल होता है किसकी मौजूदगी में निरंतर, यानी किसके मौजूदगी में हमेशा रहेगा तो वायु में वो कलरलेस हो जाता है, यानी रंगहीन हो जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा आप बताओ। ऑप्शन मैं आपको बताता हूँ। ऑप्शन है एल्युमिनियम फास्फाइड और हाइड्रोजन सल्फाइड, सी है हाइड्रोजनित वेफर और ऑप्शन डी है एल्युमिनियम सल्फाइड। इन चारों में से फटाक से बताओ भाई अपना आंसर क्या है कि पीतल इन किस चीज़ के मौजूदगी में आने से निरंतर, यानी अगर हमेशा उसको उस चीज़ के अगर काफ़ी देर तक रख दें पीतल को तो वो रंगहीन हो जाता है, वो अपना कलर छोड़ देता है। तो बताओ क्या होगा। एक मिनट, बताओ भाई, आपके पास चार ऑप्शंस हैं, ए बी सी डी, चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शन में बताओ। काफ़ी ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। अगर जो बच्चे बैचेस ज्वाइन किए होंगे उन लोगों तो को उन लोगों को तो काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी ये क्वेश्चन बताने के लिए। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, जो हाइड्रोजन सल्फाइड होता है ना, हाइड्रोजन सल्फाइड, ऑप्शन बी। तो जो हमारा हाइड्रोजन सल्फाइड होता है ना, ये एक ऐसा चीज़ है जिसके अगर जिसके पास अगर इसके पास हम लोग अपना पीतल रख दें, ठीक है, पीतल इसमें रख दें और काफ़ी टाइम के लिए रख दें इसके अंदर पीतल, तो हमारा जो पीतल होता है वायु में रंगहीन हो जाता है, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन बी जो है हाइड्रोजन सल्फाइड, ये करेक्ट ऑप्शन है इसका। तो अपना बहुत बच्चों का करेक्ट ऑप्शन होगा भी जो पढ़े होंगे, जिनकी तैयारी अच्छी होगी। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ, मूत्रालय में प्रयुक्त टाइप धातु किसके अलॉय हैं? सीसा, सॉरी, मुद्रा मुद्रणालय में प्रयुक्त टाइप धातु किसके अलॉय हैं? सीसा तांबा, सीसा एंट एंटीमनी, सीसा बिस्मथ, सीसा जिंक। इन चारों में से बताओ क्या है आपके ऑप्शन। इन चारों ऑप्शन में आपका आंसर क्या है जल्दी बताओ कि जो हमारा मुद्रणालय है उसमें प्रयुक्त टाइप धातु किसके अलॉय होते हैं? सीसा और तांबा के, कि सीसा और एंटीमनी, कि सीसा और बिस्मथ, कि सीसा और जिंक। इन चारों में से बताओ क्या होगा आपका आंसर, जल्दी बताओ। काफ़ी ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर आप फटाक से बताओ भाई क्या होगा। ए बी सी डी, आपके पास है पाँच सेकंड का टाइम, इन चारों में से बताओ कि आपका आंसर क्या होगा। तो भाई इन चारों में से आपका आंसर है सीसा और एंटीमनी, तो ऑप्शन बी है हमारा करेक्ट ऑप्शन। तो इसमें प्रयुक्त टाइप धातु किसके अलॉय होते हैं? हमारे सीसा और एंटीमनी के अलॉय होते हैं। तो ये अगर क्वेश्चन आता है तो आप जस्ट जाके ऑप्शन बी यानी कि सीसा और एंटीमनी टिक करके आ जाओगे, क्योंकि ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो जा रहा है। हम आगे बढ़ते हैं हमने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन को प्राप्त करने की प्रक्रिया को डैश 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 कहते हैं। बताओ, काफ़ी इजी क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन को प्राप्त करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऑक्सीकरण, अपचयन, विक, विकी, विकिरण और ऑक्सीजन तथा अपचयन दोनों। बताओ इन चारों में से क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन को प्राप्त करने को क्या बोलते हैं? बताओ भाई, काफ़ी ज़्यादा सिंपल हो जाता है यार। इलेक्ट्रॉन को प्राप्त करने की प्रक्रिया को यानी इलेक्ट्रॉन को प्राप्त करने के प्रोसेस को क्या कहते हैं? चारों ऑप्शन में से क्या करेक्ट है? ए करेक्ट है कि बी करेक्ट है कि सी करेक्ट है कि डी करेक्ट है? आप फटाक से बताओ, बहुत सिंपल क्वेश्चन है।
तो इसका आंसर काफ़ी बच्चे दे रहे हैं, सही है। तो इसका करेक्ट आंसर है आंसर है बी, अपचयन। तो जो हमारा अपचयन होता है, जो हमारा अपचयन होता है भाई, यही क्या होता है, ये एक ऐसी प्रक्रिया होती है जो कि जिसमें इलेक्ट्रॉन की प्राप्ति होती है। इलेक्ट्रॉन की प्राप्त करने की प्रक्रिया को ही हम लोग अपचयन कहते हैं, ठीक है। तो हमारा अपचयन ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। तो बहुत बच्चों का करेक्ट है, ये तो काफ़ी अच्छी बात है भाई कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है, ठीक है। आप हम्म, बढ़िया नंबर अच्छे से ऐसे ही मेहनत करोगे तो टॉप के कॉलेजेस पाने से आपको कोई भी नहीं रोक पाएगा, ठीक है। और वैसे भी आपकी तैयारी इतनी अच्छी चल ही रही है यूट्यूब चैनल पे। नाउ आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, निम्नलिखित में से कौन सा एक धनायन नहीं है? बताओ, इनमें से कौन सा एक धनायन नहीं है? Aluminium ion, copper ion, sulphate ion, zinc ion. इन चारों में से बताओ, इन चारों में से आप बताओ कि कौन सा धनायन नहीं है। बताओ भाई, ए बी सी डी में से बताओ कौन सा सही है। और बहुत बच्चे सोचते हैं कि इसमें हम क्या लॉजिक, यार लॉजिक नहीं, आपको डिटेलिंग में पढ़ना पड़ेगा। अब टाइम बीत चुका है, अब आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, तो आप बस ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो, ठीक है। और Chemistry एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको याद करने वाली ही हैं, आपको याद करना ही पड़ेगा, ठीक है। आप बच नहीं सकते हो इसमें। आप जान ही रहे हो कितने क्वेश्चन आ रहे हैं आपके, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आ रहे हैं इंटू फोर, यानी हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन है। तो आप याद करो, ये हंड्रेड मार्क्स काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल होते हैं, ठीक है। तो इस, इस वजह से अच्छे से मेहनत से पढ़ो। अगर याद नहीं कर पा रहे हो तो भाई यहाँ पे आओ, यूट्यूब चैनल पे आपका प्रैक्टिस हो रहा है, लगातार प्रैक्टिस होगा तो प्रैक्टिस से ही आपका अच्छा खासा नंबर हंड्रेड में से नहीं कुछ तो एट्टी फाइव तो आप उठा कर ही आ जाओगे काफ़ी आसानी से। इसका जल्दी से आंसर बताओ क्या है, इसमें से कौन सा धनायन नहीं है? तो इसका आंसर है सल्फेट आयन। तो सल्फेट आयन हमारा इन चारों ऑप्शन में एक ऐसा कंपाउंड या फिर बोल सकते हैं एक ऐसा ऑप्शन है जो कि एक धनायन नहीं है। तो हमारा ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो बहुत बच्चों का करेक्ट आंसर आ रहा है सी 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 सी, ठीक है। तो अच्छी बात है भाई कि आप अच्छा आंसर दे रहे हो। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला अपना देख लेते हैं भाई आगे क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित किस कारण से लोहे में जंग लग जाता है? बताओ। ये तो यार इससे आसान क्वेश्चन कुछ हो सकता है क्या? इससे आसान क्वेश्चन कुछ हो सकता है क्या? आप ही बताओ। निम्नलिखित किस कारण से आपका क्या बोलते हैं, निम्नलिखित किस कारण से लोहे में जंग लग जाते हैं, यानी रस्टिंग। रस्टिंग समझ रहे हो ना, लोहा जैसे हमारा है इसके अंदर रस्ट यानी जंग लग जा रहा है, किस किस प्रोसेस की वजह से, किस चीज़ की वजह से, ऑक्सीकरण की वजह से कि अपचयन, कि ऑक्सीजन के साथ रासायनिक अभिक्रिया की वजह से, कि सीओ के साथ रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया यानी केमिकल रिएक्शन। इन चारों में से ऑप्शन आपको मैं बता दिया चारों, आप चारों में से बताओ कौन सा करेक्ट है। ए बी सी डी चारों में से क्या करेक्ट है आप जल्दी से बताओ, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा सिंपल है भाई, जल्दी बताओ क्या है इसका आंसर।
फिर मैं तो बताऊंगा ही। तो इसका आंसर है, इसका आंसर है, बता दिया जाए, इसका आंसर है ऑप्शन डी, सी ओ के साथ रासायनिक अभिक्रिया। क्या है? सी ओ के साथ रासायनिक अभिक्रिया। A and B are both correct हमारा है। तो ए एंड बी ऑक्सीकरण और सी ओ हमारा दो कर, दोनों करेक्ट ऑप्शन है। तो यहाँ पे हम लोग कर लेंगे अपना करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं जल्दी से, टाइम बिना वेस्ट किए हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिना भुजा हु, बूझा हुआ चूने का रासायनिक नाम क्या है? बताओ जल्दी से, ये तो आसान क्वेश्चन है यार। बिना बुझे हुए चूने का ना रासायनिक यानी केमिकल नाम क्या है, बताओ। ऑप्शन है calcium carbonate, sodium hydroxide, calcium oxide, calcium sulphate. इन चारों में से बताओ भाई क्या है हमारा आंसर, जल्दी बताओ कि बिना बुझा हुआ चूने का रासायनिक नाम क्या है, बिना बुझे हुए चूने का केमिकल नेम क्या है, जल्दी बताओ। कैल्शियम कार्बोनेट है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड कि कैल्शियम ऑक्साइड कि कैल्शियम सल्फेट। तो फिर मैं उसके बाद आपको इसका आंसर बताता हूँ फटाक से। तो इसका आंसर है भाई, बहुत बच्चों का आंसर आ रहा है C C C C C C C C C, बहुत बच्चों का C C C C answer आ रहा है। तो हमारा कैल्शियम ऑक्साइड करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, ऑप्शन सी क्या है हमारा, करेक्ट है। कैल्शियम ऑक्साइड ही हमारा क्या है, रासायनिक नाम होता है किस चीज़ का, बिना बुझा हुआ चूने का रासायनिक यानी केमिकल नाम केम कैल्शियम ऑक्साइड होता है। तो बहुत बच्चों का करेक्ट आंसर आ रहा है, ये देख के काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा कि बच्चे सही आंसर दे रहे हैं। ये यार ये यही होता है ना कि जब आप अच्छा आंसर देने लगते हो, सही आंसर देने लगते हो, तो लगता है कि हाँ कुछ प्रैक्टिस कराने का, आपका रिवीजन कराने का कुछ तो वैल्यू है, कुछ तो मतलब निकल रहा है। तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैग्नीशियम को जलाने पर क्या बनता है? बेकिंग सोडा, कैल्शियम कार्बोनेट, भस्म, सिरका। इन चारों में से बताओ क्या होगा आंसर आपका। मैग्नीशियम को जलाने पर क्या बनता है? बेकिंग सोडा बनता है कि कैल्शियम कार्बोनेट बनता है कि भस्म बनता है कि सिरका बनता है? चारों में से बताओ भाई क्या आंसर होगा आपका। इन चारों में से बता दो क्या आंसर होगा। काफ़ी ज़्यादा इजी है। Option A B C D में से क्या होगा बताओ, बताओ बताओ बताओ, बिना बताए सही बताओ गलत बताओ, लेकिन बताना पड़ेगा। तो मैग्नीशियम को जलाने पे आपका बेकिंग सोडा तो बनने से रहा भाई। मैग्नीशियम को जलाने से आप बेकिंग सोडा कहाँ से बना लोगे? कैल्शियम कार्बोनेट, अरे नहीं भैया, कैल्शियम यहाँ पे हम जला ही नहीं रहे हैं। भस्म, हाँ ये हो सकता है। सिरका, अरे सिरका कहाँ से बना रहे हो मैग्नीशियम से? तो हमारा ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, इसको यहाँ कर देते हैं। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। मैग्नीशियम को जलाने पर क्या बनता है, भस्म बनता है। तो बहुत बच्चे ऑप्शन सी करेक्ट दे रहे हैं, तो सही है यार, आपकी तैयारी काफ़ी ज़्यादा अच्छी चल रही है। ठीक है, ऐसे ही पढ़ते रहो और आगे बढ़ते रहो। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं भाई।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत चालन करने वाले अधिकांश द्रव्य अम्लों, क्षारकों और डैश के विलयन होते हैं। यानी कि जो हमारे विद्युत चालन करने वाले अधिकांश होते हैं, यानी जैसे कंडक्टर, कंडक्टिंग करने वाले अधिकांश द्रव्य, यानी कंडक्टर या कंडक्टिंग करने वाले अधिकांश लिक्विड जो होते हैं अम्लों यानी एसिड, बेस और डैश के विलयन होते हैं। किस चीज़ के वो लोग हमारे मिक्सचर होते हैं? कॉपर के होते हैं कि लवणों के होते हैं कि एल्यूमिनियम की लोहा? इन चारों में से बताओ हमारा क्या ऑप्शन करेक्ट होगा। आपको क्वेश्चन भी बता दिया है, आपको चार ऑप्शन भी बता दिए हैं, तो जल्दी फटाक से बताओ कि ए बी सी डी में से आपका क्या करेक्ट ऑप्शन होगा। जल्दी बताओ भाई, फटाक से, बिना टाइम वेस्ट किए आप बता दो कि इन चारों में से क्या ऑप्शन होगा। कॉपर, लवणों, एल्यूमिनियम या फिर लोहा, इन चारों में से बताओ क्या आंसर है। तो बहुत बच्चों का करेक्ट ऑप्शन आंसर आ रहा है आंसर सी। कुछ बच्चे गलत भी दे रहे हैं लेकिन वो लोग का भी आज करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर है। क्या है? एल्यूमिनियम। तो एल्यूमिनियम जो होता है भाई, यही हमारा एसिड बेस यानी अम्लों, क्षारकों और एल्यूमिनियम के मिक्सचर का विलयन होता है, जिसमें कि हमारा विद्युत चालन के अधिकांश द्रव्य बनते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा एल्यूमिनियम करेक्ट ऑप्शन है। नाउ आगे बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी आसान सा है कि निम्नलिखित में से किसने कहा था कि तत्वों के गुण उनके परमाणु द्रव्यमान के आवर्त फलन है। काफ़ी ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, आपके पीरियोडिक टेबल से रिलेटेड क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से यानी इन चारों में से, इन चारों में से किसने कहा था कि तत्वों के गुण उनके परमाणु द्रव्यमानों के आवर्त फलन है। ऑप्शन है भाई आपका न्यूलैंड, न्यूलैंड ऑक्टेव वाले, हेनरिक मोजले, दमित्र मेंडलीव की डोबराइनर। इन चारों में से बताओ कौन है हमारे, कौन से ऐसे साइंटिस्ट हैं जो कि कह दिए थे कि तत्वों के गुण उनके परमाणु द्रव्यमानों के आवर्त फलन होते हैं। इन चारों में से जल्दी से आंसर बताओ, काफ़ी ज़्यादा इजी है और आपके पास है मात्र ten second. A B C D भर डालो, जो है सही या गलत कुछ भी आप भरते जाओ, जल्दी बताओ। काफ़ी ज़्यादा सिंपल है यार, इससे सिंपल क्या ही बोल सकते हो। आपके मॉडर्न के लिए मैं बता दूँ, हम लोगों ने क्या किया था, परमाणु क्रमांक के आधार पे किया था, लेकिन जो हमारे मेंडलीव साहब थे, ऑप्शन सी वाले जो मेंडलीव साहब थे, रशियन साइंटिस्ट थे दमित्र मेंडलीव, उन्होंने कहा था कि उनके गुण हम लोग आवर्त में परमाणु द्रव्यमान के हिसाब से सेट करते थे। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि हमारा आंसर सी जो है, आंसर सी करेक्ट हो जाएगा आंसर दमित्र मेंडलीव। इनका पूरा नाम क्या था? दमित्र मेंडलीव। सबसे पहले हमारा कौन किया था मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले हमारे आए थे डोबराइनर, डोबराइनर ट्रायड बनाए थे। आपको पता होगा जब पीरियोडिक टेबल पढ़ोगे, आवर्त सारणी वाला सब्जेक्ट पढ़ोगे, सबसे पहले डोबराइनर आए थे। फिर उसके बाद न्यूलैंड ऑक्टेव, फिर उसके बाद हेनरिक मोजले, फिर उसके बाद सॉरी, यहाँ पे हमारा उसके बाद आए थे मेंडलीव, रशियन साइंटिस्ट, और इस टाइम जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है वो हमारा हेनरिक मोजले का है। बट यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पूछ रहा है कि परमाणु के द्रव्यमानों के आवर्त के फलन वाला पूछ रहा है, तो ये हमारे दमित्र मेंडलीव साहब लोग किए थे। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नाउ आगे बढ़ते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आगे बढ़ने से पहले ठीक है थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं ना, यहाँ पे हम लोग अपना दोबारा से देख लेते हैं अपने Pandey ji technical एप्लीकेशन के बारे में, मोबाइल एप्लीकेशन। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसका नाम अगर देखना है तो चैनल का नाम जो है वही, और मैं जूम, जूम इन भी कर देता हूँ, आप लोग देख लो, यही नाम है Pandey ji technical. ठीक है, आप जल्द से जल्द जाके डाउनलोड करो। और यहाँ पे आपको मिलेगा क्या, यहाँ पे आप लोग पढ़ रहे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो, वहाँ पे आपको लाइव टेस्ट दिए जाएंगे, आप वहाँ पे टेस्ट दो, आप पता कर सकते हो आपके रैंक कितनी है, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, इसके लिए कोई और फ्री क्लासेस भी हैं, पेड क्लासेस भी हैं, पीडीएफ नोट्स आपको मिलेंगे जो यहाँ पढ़ाया जा रहे हैं उसके पीडीएफ नोट्स आपको वहाँ मिल जाएंगे, लाइव क्लासेस मिलेंगे और आपके जो हैं लाइव टेस्ट रहेंगे। तो इस वजह से आपका ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन हो जाता है। तो मेक श्योर कि आप डाउनलोड करो, फाइव स्टार रेटिंग दो और एक रिव्यू भी वहाँ पे लिख के आओ। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग डाउनलोड करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को तो लाइक कर ही दो। लाइक, लाइक समझ रहे हो ना, तो फिगर बना देता हूँ, हाँ लाइक तो ज़रूर से ज़रूर करो, सॉरी अगर फिगर अच्छा ना बनाओ, चलो मजाक तो बहुत हो गया। और थोड़ा इस ऐप को ज़रूर से ज़रूर डाउनलोड करना यार, इसके बैचेस काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल हैं, ninety nine comma one ninety nine, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा ईजी हैं, आप जाके डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ाई स्टार्ट कर दो अपना। नाउ आगे बढ़ते हैं, आगे हमारा क्या है क्वेश्चन। क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा तत्व एक उपधातु है? कौन सा तत्व इन चारों में से उपधातु है, जल्दी बताओ। ऑप्शन है हमारा, ऑप्शन है सिलिकॉन, ऑप्शन बी है बिस्मथ, ऑप्शन सी है फास्फोरस, ऑप्शन डी है टिन। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है कि जो कि हमारा उपधातु है, जल्दी बताओ। काफ़ी ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग बता दोगे, मुझे ये भी पता है। ठीक है, बताओ भाई कि कौन सा तत्व यानी कौन सा एलिमेंट इसमें से उपधातु है, बताओ। हाँ, आपके पास है पाँच सेकंड मात्र, पाँच सेकंड आपके पास है, बताओ। सिलिकॉन, बिस्मथ, फास्फोरस, टिन में से कौन सा ऐसा तत्व है जो आपका उपधातु है? तो आपको मैं बता दूं इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर, बहुत बच्चों का करेक्ट ऑप्शन आ रहा है ऑप्शन ए। ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर है, यानी सिलिकॉन। तो सिलिकॉन ही इन चारों में एक ऐसा धातु है, एक ऐसा नहीं सॉरी, एक ऐसा तत्व बोल सकते हो जो कि एक उपधातु है। तो सिलिकॉन हमारा ऑप्शन है क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा सिलिकॉन। तो जिन जिन बच्चों का ये करेक्ट आंसर आ रहा है तो वो यानी कि अच्छे से बच्चे वो लोग अपना तैयारी कर चुके हैं और उनकी तैयारी बिल्कुल अच्छी चल रही है। उन्होंने पीरियोडिक टेबल वाला टेबल सब्जेक्ट चैप्टर जो था वो अच्छे से पढ़ा हुआ है।
और वो अच्छा खासा अपना नंबर भी उठाएँगे और रैंक भी अच्छी खासी लेकर आएँगे। और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है, भरोसा भी है कि टॉप 500 में रैंक उनकी आने वाली है। ठीक है, अगर आने वाली है तो भाई बता दो, अपना लाइव चैट में बता दो कि लेकर आ रहे हो कि नहीं टॉप 500 में। अगर लेकर आ रहे हो तो अच्छी बात है यार, हम लोग को भी अच्छा लगेगा कि बच्चे टॉप कॉलेजेस में जा रहे हैं। नाउ आगे बढ़ते हैं, अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आर्यन किस तत्व का रासायनिक चिन्ह है? जो हमारा आर्यन एलिमेंट है, आर एन, ये एलिमेंट किस चीज़ का केमिकल सिंबल है बताओ? रेडियम, रेडॉन, रीनियम या फिर रूथीनियम, इन चारों में से कौन सा ऐसा एलिमेंट है जिसको हम लोग आर्यन से दर्शाते हैं बताओ? रेडियम, रेडियन को आर्यन से दर्शाते हैं कि रेडॉन को, कि रीनियम को, कि रूथीनियम? काफ़ी ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी बताओ भाई। रेडियम को कि रेडॉन को कि रीनियम को कि रूथीनियम को? ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन सही है आप जल्दी बताओ। आपके पास है मात्र टेन सेकंड, ज़्यादा टाइम नहीं देंगे भाई क्योंकि टाइम वेस्ट नहीं करना है, अपने को अच्छे से पढ़ाई करनी है। ठीक है, जल्दी बताओ इन चारों में से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। तो बहुत बच्चे करेक्ट आंसर दे रहे हैं option B, option B is the correct answer, radon. ठीक है, तो जो हमारा रेडॉन है, ठीक है, ये सब ऐसे ही है ना, आपको कंफ्यूज कर देंगे ऐसे, बट यहाँ पे अगर आप लेक्चर ले रहे हो, सेशन अटेंड कर रहे हो तो आपको कंफ्यूज नहीं होगे, क्योंकि अच्छे से आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी भाई, तो कंफ्यूज कहाँ से होगे आप, क्योंकि ये सब देख ही ले रहे हो, प्रैक्टिस कर लोगे अपना। तो आर्यन यानी रेडॉन को हम लोग किससे दर्शाते हैं? आर्यन से। अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाता है तो option B radon, argon radon. अगर ऑक्सीजन पूछ लेता है तो ओ, कार्बन पूछ लेता है सी। तो ये सब आप लोग एक बार बस जाके पीरियोडिक टेबल को अच्छे से देख लोगे तो भी आपका क्लियर हो जाएगा ये सब टॉपिक। काफ़ी ज़्यादा सिंपल टॉपिक है ये सब, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से भाई गलांक, गलनांक, क्वथनांक, ये सब तो भाई आप लोग एक्सपर्ट हो, मुझे पता है आप लोग क्या हो, एक्सपर्ट हो, क्योंकि पिछले दो तीन लेक्चर से मैं देख रहा हूँ ये वाला क्वेश्चन तो सब बच्चे करेक्ट ही बताते हैं, क्योंकि भाई ये टॉपिक सबका बहुत अच्छे से आ रहा है और ख़ास करके आप लोगों का तो बहुत अच्छे से तैयारी है। मैंने एक चीज़ नोटिस किया, तो क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में सबसे कम गलनांक किसका है? कार्बन, चांदी, पारा, सोना। इन चारों में से बताओ को किसका गलनांक सबसे कम है, जल्दी बताओ भाई। इन चारों में से सबसे कम गलांक, गलनांक किसका है? ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन सही होगा, जल्दी बताओ।
बहुत बच्चे करेक्ट आंसर दिए जा रहे हैं आपके पास, सभी बच्चों के लिए देता हूँ पाँच सेकंड का टाइम। टाइमर कल से मैं टाइमर भी लगा दिया करूँगा, ठीक है। तो आपके पास पाँच सेकंड है, जल्दी से बताओ। कार्बन, चांदी, पारा, सोना में से सबसे कम गलनांक किसका है? सबसे कम गलनांक किसका है? जल्दी बताओ भाई, टाइम ज़्यादा नहीं है, टाइम नहीं वेस्ट करना है अपने को, जल्दी बताओ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। तो जो हमारा पारा होता है, ठीक है, पारा का सबसे कम गलनांक है, सबसे कम गलनांक है हमारा अगर इन चारों में देखा जाए। अगर आप चांदी देख रहे हो, कार्बन देख रहे हो, सोना देख रहे हो और पारा देख रहे हो, तो इन चारों में सबसे कम गलनांक हमारा पारा का है। तो इस वजह से हमारा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जिन जिन बच्चों का ऑप्शन सी आ रहा है, बहुत अच्छे बच्चे, आपका तैयारी बहुत अच्छी चल रही है और ऐसे ही करते रहो और टॉप हंड्रेड में रैंक लेकर आओ। मैं तो कह रहा हूँ टॉपर बनो, रैंक वन लेकर आओ, ए I R one, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं। कौन सा अपना क्वेश्चन है? हाँ क्वेश्चन है, हाइड्रोजन तत्व के कितने समस्थ सॉरी समस्थानिक हैं? हाइड्रोजन तत्व के कितने समस्थानिक हैं? दो, तीन, चार, कोई भी विकल्प नहीं है। तो बताओ क्या है आंसर आपका, जल्दी बताओ, फटाक से बताओ। हाइड्रोजन तत्व के कितने समस्थानिक हैं? Option A B C D में से कौन सा है? ऑप्शन ए है दो, ऑप्शन बी है तीन, ऑप्शन सी है चार, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, जल्दी बताओ। कई बच्चों का करेक्ट आंसर आ रहा है, कुछ बच्चे ए भी दे रहे हैं, लेकिन मैक्सिमम ऑफ द बच्चे बी आंसर दे रहे हैं। मैक्सिमम ऑफ द बच्चे बी आंसर दे रहे हैं। तो हमारा, मैं आपको आंसर बता दूं, इसका आंसर क्या है बता दिया जाए भाई, जल्दी बताओ, इसका आंसर बता दिया जाए। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी थ्री, ठीक है, थ्री थ्री। तो जो हमारा हाइड्रोजन होता है ना, इस एलिमेंट में हमारे समस्थानिक कितने हैं? तीन होते हैं, ठीक है। तो आंसर हमारा थ्री होगा, तो यहाँ पे टिक कर देते हैं थ्री। तो बच्चे आप इसको देख लो कि हाइड्रोजन तत्व में कितने समस्थानिक होते हैं, तो आंसर होगा तीन, ऑप्शन बी। तो बहुत बच्चों का करेक्ट आंसर है, बहुत अच्छी बात यार, बहुत अच्छी बात, दिल खुश कर दिया। आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, हम्म, भारी जल डैश से बना होता है। भारी जल डैश, यानी यहाँ पे हमारा फिल इन द ब्लैंक्स है।
अब इस फिल इन द ब्लैंक्स में इन चारों ऑप्शन में से क्या आएगा आप बताओगे। मैं ऑप्शन बोल देता हूँ। आसुत जल में घुले भारी धातुओं के लवण का घोल, पुनः आसुत और संघनित जल, ऑक्सीजन में विघटित ड्यूटेरियम। डी है हाइड्रोजन में ऑक्सीजन के भारी आइसोटोप को जलाने से। इन चारों में से बताओ क्या आंसर होगा आपका कि भारी जल डैश से बना हो सकता है। यानी कि आपको इसको क्वेश्चन को मॉडिफाई करें तो मॉडिफाई करने के बाद भारी जल किससे बना होता है? आसुत जल में घुले भारी धातुओं के लवण का घोल होता है कि पुनः आसुत और संघनित जल से कि ऑक्सीजन में विघटित ड्यूटेरियम कि हाइड्रोजन में ऑक्सीजन के भारी आइसोटोप को जलाने से। जल्दी बताओ भाई, जल्दी बताओ, इतना टाइम ना लगाया करो यार, क्योंकि आपको भी पता है वहाँ पे आपको इतना ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा। ठीक है, अच्छे से अपनी स्पीड बढ़ाओ और ये स्पीड आपको आगे भी काम आएगी और हमेशा काम आती रही है। ठीक है, तो स्पीड बढ़ाओ, एक्यूरेसी सही रहे और गलती ज़्यादा ना करो। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा? ए बी सी डी में से कौन सा ज़्यादा ऑप्शन आपका करेक्ट है, जल्दी बताओ। तो बहुत बच्चों का आंसर बी आ रहा है, लेकिन उससे भी ज़्यादा बच्चे अपना सी दे रहे हैं आंसर। सी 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 बहुत अच्छे हैं। तो सी बहुत बच्चे दे रहे हैं, तो सी ऑप्शन देख लेते हैं, ऑक्सीजन में विघटित ड्यूटेरियम। तो बहुत सही बात, बहुत सही बात भाई, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर है। ऑक्सीजन में विघटित ड्यूटेरियम ही जो होते हैं भारी जल इन्हीं से बना होता है। ठीक है, तो भारी जल का अगर क्वेश्चन आ जाता है तो आपको याद करने का मैं तरीका बता दे रहा हूँ। आप बस ये देखे रहो ड्यूटेरियम, बस ड्यूटेरियम एक बार सोचे रहो ना, तो अगर भारी जल आ जा रहा है, अगर आपको आंसर नहीं आता तो ड्यूटेरियम वाला टिक करके आ जाना। तो ऑक्सीजन में विघटित ड्यूटेरियम भारी जल इसी से बना होता है। ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बहुत बच्चों का करेक्ट आंसर था। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, जब किसी अभिक्रिया में एक पदार्थ में ऑक्सीजन का ह्रास होता है तो उसे क्या कहा जाता है या फिर डैश कहा जाता है, बताओ। ऑप्शन मैं आपको बोल देता हूँ, ऑप्शन है, ऑप्शन है संक्षारण, अपचयन, उपचयन, संक्षार, संचा, छन, संक्षारण तथा उपचयन दोनों। इन चारों में से बताओ क्या आंसर है आपका। जब किसी अभिक्रिया में एक पदार्थ के ऑक्सीजन का ह्रास होता है तो उसे क्या कहा जाता है, बताओ। संक्षारण हो रहा है कि अपचयन हो रहा है कि उपचयन हो रहा है कि संक्षारण तथा उपचयन दोनों हो रहा है। काफ़ी इजी क्वेश्चन है भाई, जल्दी बताओ, जल्दी से बताओ भाई। आपके पास है पाँच सेकंड, पाँच सेकंड का आपके पास टाइम है, जल्दी बताओ आंसर क्या है। बताओ कि जब किसी अभिक्रिया में एक पदार्थ का ऑक्सीजन का ह्रास हो रहा हो तो क्या होता है। बहुत बच्चे करेक्ट आंसर तो बहुत बच्चे इसका करेक्ट आंसर दे रहे हैं ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी अपचयन। तो बहुत अच्छे बच्चे, आप लोग का तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही है। बी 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 बी, यहाँ पे बी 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 का अलग मतलब ना निकालना, ऑप्शन बी मैं बोल रहा हूँ। तो ऑप्शन बी बहुत बच्चे सही दे रहे हैं और वही करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी अपचयन। तो अपचयन क्या होता है भाई? जब किसी अभिक्रिया यानी जब किसी रिएक्शन में पदार्थ में ऑक्सीजन का ह्रास होता है तो उसी को हम लोग अपचयन बोलते हैं। तो अगर मान लो वहाँ पे क्वेश्चन आ गया कि अपचयन किसे कहते हैं, तो ऑप्शन में आ जाएगा कि जब किसी अभिक्रिया में पदार्थ में ऑक्सीजन का ह्रास होता है, या फिर ऐसा आ जाएगा कि एक पदार्थ में ऑक्सीजन का ह्रास होना, तो ये आप करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब पदार्थ में ऑक्सीजन का ह्रास होता है तो उसे अपचयन कहते हैं। तो यहाँ हमारा ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। और बहुत बच्चे करेक्ट आंसर दे रहे थे, ठीक है। नाउ आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, एल्यूमिनियम कार्बाइड पर जल की क्रिया द्वारा कौन सा हाइड्रोकार्बन उत्पन्न होता है? जो हमारा एल्युमिनियम कार्बाइड होता है उस पर जल की क्रिया द्वारा कौन सा हाइड्रोकार्बन उत्पन्न होता है, जल्दी बताओ। ऑप्शन है एथेन, मेथेन, एसिटिलीन, एथिलीन। इन चारों में से बताओ क्या करेक्ट आंसर है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ भाई। एथेन है कि मीथेन है कि एसिटिलीन है कि एथिलीन है, इन चारों में से बता दो भाई। काफ़ी इजी क्वेश्चन है यार, ये सब नहीं बता पा रहे हो। अगर नहीं आ रहा है तो आज आपका प्रैक्टिस भी हो जाएगा अच्छे तरीके से। जो हमारा एल्युमिनियम कार्बाइड होता है उस पर जल की क्रिया द्वारा कौन सा हाइड्रोकार्बन उत्पन्न होता है, तो इसका आंसर बहुत बच्चे करेक्ट ऑप्शन दे रहे हैं बी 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 बी, फिर से B B B B B B. तो करेक्ट आंसर हमारा क्या है, ऑप्शन बी। देख लेते हैं मेथेन। तो बच्चे तो मैं अभी तो एक बार से बोल सकता हूँ कि कुछ बच्चे हैं अगर उनके आंसर को मैं आंख मूंद के भरोसा कर सकता हूँ, क्योंकि वो उनकी तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही है, वो बताने से पहले ही मेरे आंसर दे दे रहे हैं। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा मेथेन। तो जो मेथेन होता है ये एक यही हाइड्रोकार्बन हमारा उत्पन्न होता है जब हम लोग एल्युमिनियम कार्बाइड पर जल की क्रिया करते हैं, ठीक है। तो यही हमारा हाइड्रोकार्बन हमारा उत्पन्न होता है। तो हमारा ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। किस किस को ये आंसर आ रहा था वो अपना बता दो यार लाइव चैट में, मैं भी देख लूँ, या फिर कमेंट डाउन तो ज़रूर करो। जितने बच्चे लाइव चैट कर रहे हो ना, वो मैं उन तुम लोग से बस दो चीज़ मांग रहा हूँ, आप क्या करो, पहला आप करो लाइक करो, और दूसरा करो आप कमेंट करो, क्योंकि आपका कमेंट जब आता है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो कमेंट करो और लाइक करो, यही दो काम आपको करने हैं। तो चलिए अगर आप लोगों ने कर दिया है तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सी विशेषता वैद्युत संयोजी यौगिकों में नहीं पाई जाती? कौन सी विशेषता वैद्युत संयोजी यौगिकों में नहीं पाई जाती। इन चार ऑप्शन आपको मैं बता दूँ क्या है। इनमें इनके गलनांक तथा क्वथनांक अधिक होते हैं, ये ध्रुवीय यौगिक होते हैं, जन जल में विलेय होते हैं, विद्युत के कुचालक होते हैं। आपके पास चार ऑप्शन है, बताओ कि कौन सी विशेषता वैद्युत संयोजी यौगिकों में नहीं पाई जाती, यानी इसमें से क्या चीज़ है जो कि आपके वैद्युत संयोजी यौगिकों में नहीं पाई जाती। जल्दी बताओ, चार ऑप्शंस हैं, जल्दी बताओ भाई। तो देख के ही पता चल रहा है भाई कि आंसर आपका क्या है, ठीक है, देख के ही पता चल रहा है, मैं तो हिंट भी दे दे रहा हूँ, चलो हिंट दे दिया, ठीक है बताओ। तो बहुत बच्चे डी आंसर दे रहे हैं, तो डी ही करेक्ट आंसर है कि विद्युत के कुचालक होते हैं। यार विद्युत के कुचालक कैसे हो जाएंगे, विद्युत के कुचालक कैसे हो जाएंगे? तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट होगा। ऑप्शन डी हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है कि कौन सी विशेषता विद्युत संयोजी यौगिकों में नहीं पाई जाती। हमारे विद्युत के ये सुचालक होते हैं, लेकिन यहाँ पे बोल दे रहा भाई कुचालक होते हैं, तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसमें, क्योंकि पूछ रहा है कौन सी चीज़ नहीं पाई जाती। उसमें हमारा वैद्युत संयोजी यौगिकों में हमारे इनके गलनांक क्वथनांक अधिक होते हैं, ये भी होता है। ये ध्रुवीय यौगिक होते हैं, ये भी होता है। ये जल में विलेय होते हैं, ये भी करेक्ट आंसर, लेकिन विद्युत के कुचालक होते हैं, ये गलत बात है भाई, ये गलत बात है। तो हमारा ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत बच्चे करेक्ट आंसर करेक्ट आंसर दे रहे थे, तो बहुत सही यार, आप बहुत सही रास्ते पे जा रहे हो, ठीक है, आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही है। तो आगे बढ़ते हैं भाई, आगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस टी पी पर बाईस दशमलव चार लीटर एस ओ टू का भार होगा। एस टी पी पर बाईस दशमलव चार लीटर एस ओ टू का भार होगा। ऑप्शन ए है सोलह ग्राम, बत्तीस ग्राम, अड़तालीस ग्राम, चौंसठ ग्राम। बताओ एस टी पी पर, एस टी पी पर बाईस दशमलव चार लीटर एस ओ टू का भार कितना होगा, जल्दी बताओ। ऑप्शन है सोलह ग्राम, बत्तीस ग्राम, अड़तालीस ग्राम, चौंसठ ग्राम। ये थोड़ा क्वेश्चन आपका थ्योर बोल सकते हो न्यूमेरिकल टाइप का है, थोड़ा सा न्यूमेरिकल है, तो इस वजह से आपको थर्टी सेकंड का टाइम देते हैं, आप थोड़ा सा सॉल्व कर लो इसको, उसके बाद मैं आपको आंसर बताता हूँ। जल्दी बताओ कि एस टी पी पर बाईस दशमलव चार लीटर एस ओ टू का भार क्या होगा, जल्दी बताओ भाई, जल्दी बताओ। और जैसे कि अगर आपको न्यूमेरिकल से डर लग रहा है, ठीक है, अगर न्यूमेरिकल से डर लग रहा है तो एक दो न्यूमेरिकल की बात है, आप न्यूमेरिकल लीव भी कर सकते हो। मैं आपको एक बोल सकते हो तो मेहनत करने से बचा तो रहा हूँ, लेकिन आपको स्मार्ट थोड़ा सा बनना पड़ेगा, क्योंकि जिनको बिल्कुल भी नहीं आता न्यूमेरिकल यार, वो बिना पेड बैचेस के कैसे आप लोग आ पाओगे। आपको पेड बैचेस लेना ही पड़ेगा। और इतना ज़्यादा अभी अब टाइम नहीं है कि आपको हम लोग थ्योरेटिकल अंदर में पढ़ रहे हैं, और उससे अच्छा तो हम लोग आपको इसी में रिवीजन करा के बता देंगे।
और ये सब न्यूमेरिकल आप लीव भी कर सकते हो, छोड़ भी सकते हो, क्योंकि इसमें तुक्का आपका काम आ जाएगा, ठीक है। तुक्का लगा देना, तुक्का लगा देना और बाकी अपना फोकस करो कि जो यहाँ पे क्वेश्चन याद करने वाले हैं, सिंपल रिपीटेड क्वेश्चन है, उस पर ज़्यादा फोकस करो। तो काफ़ी बच्चे करेक्ट आंसर दे रहे हैं डी, डी करेक्ट आंसर दे रहे हैं, ठीक है। डी करेक्ट आंसर है भी और काफ़ी बच्चे डी भी दे रहे हैं। तो डी ऑप्शन क्या हमारा चौंसठ ग्राम, चौंसठ ग्राम, तो हमारा चौंसठ ग्राम ऑप्शन डी करेक्ट है। अगर जिन बच्चों को लग रहा है कि मैं यहाँ पे आप सॉल्व करा दूँ तो आप कमेंट डाउन कर दो, मैं अगले लेक्चर से सॉल्व भी करा दिया करूँगा, क्योंकि काफ़ी बच्चे सोचते हैं कि सर सॉल्व क्यों नहीं करा रहे। मैं इसलिए सॉल्व नहीं कराता यार, टाइम ज़्यादा वेस्ट हो जाएगा, बच्चे ज़्यादा परेशान हो जाएंगे, फिर उनका टाइम वेस्ट होगा। जिसको आता है वो अब यहाँ पे आए हो रिवीजन करने के लिए, ठीक है। लेकिन अगर हाँ, अगर आपको दिक्कत है तो आप बता दिया करो, हम लोग अगले क्या बोलते हैं अगले लेक्चर से आपका चालू कर देंगे कि आपका अगले लेक्चर से आपका क्वेश्चन यहाँ न्यूमेरिकल हम, हम लोग डिटेल में सॉल्व करा देंगे, जो न्यूमेरिकल वाले क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, चौंसठ ग्राम। तो बहुत बच्चों का करेक्ट आंसर था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। सॉरी, हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब सोडियम एसीटेट सोडा लाइम के साथ अभिक्रिया करता है तो बनता है। जब सोडियम एसीटेट सोडा लाइम के साथ अभिक्रिया करता है, यानी जो सोडियम एसीटेट होता है जब वो सोडा लाइम के साथ रिएक्शन करता है तो क्या बनता है, जल्दी बताओ भाई। ऑप्शन है मेथेनॉल, एथेन, एथे, एथाइन या फिर मेथेन। इन चारों में से क्या करेक्ट आंसर है बताओ। कि जो हमारा जो सोडियम एसीटेट है वो सोडा लाइम के साथ जब रिएक्शन कर रहा है, जो सोडियम एसीटेट है वो सोडा लाइम के साथ रिएक्शन कर रहा है तो क्या बनेगा? मेथे, मेथेनॉल बन जाएगा कि एथेन बनेगा कि एथेन, एथाइन बनेगा कि मेथेन बनेगा? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ भाई। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आपके पास दस सेकंड है, जल्दी बताओ, काफ़ी ज़्यादा इजी है। जल्दी जल्दी बात ही बताएं चलो भाई, क्योंकि इतने आसान आसान क्वेश्चन है, आपको ज़रूर से ज़रूर ये सब आने ही चाहिए भाई, इसमें कंजूसी नहीं, आपको बताना ही पड़ेगा इसके आंसर क्या है। तो इसका आंसर है भाई, इसका आंसर है हमारा ऑप्शन डी मेथेन। तो जब हमारा सोडियम एसीटेट और सोडा लाइम रिएक्शन करते हैं मिलके, ठीक है, जो सोडियम एसीटेट है और सोडा लाइम मिलके रिएक्शन करते हैं तो हमारा क्या बनता है, बनता है मेथेन। तो ऐसा अगर क्वेश्चन आ जाता है तो आप मेथेन ढूंढो और टिक करके आ जाओ, क्योंकि हमारा करेक्ट आंसर क्या है, मेथेन ही है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नाउ आगे बढ़ते हैं हम ना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। आगे बढ़ते हैं अपना भाई, आगे देखते हैं क्या है।
आगे हमारा क्वेश्चन काफ़ी सिंपल आ गया है फिर से। क्वेश्चन क्या है? लाल दवाओं कीटाणुनाशकों के रूप में प्रयुक्त होती हैं वह है। क्वेश्चन क्या है कि लाल दवाओं कीटाणुनाशक के रूप में प्रयुक्त होती हैं वह क्या होती हैं बताओ भाई। क्वेश्चन आंसर है हमारा, यानी ऑप्शंस हैं calcium hypo hypochlorite, potassium nitrate, potassium permanganate और बोरेक्स। इन चारों में से बताओ क्या आंसर होगा आपका। कि जो लाल दवाएँ होती हैं, लाल दवा जो लाल दवा जो कीटाणुनाशकों के रूप में प्रयुक्त होती हैं वह क्या है बताओ। ऑप्शन आपके हैं आपके पास, option A B C D में से क्या होगा करेक्ट ऑप्शन, आप जल्दी बताओ भाई। तो इसमें से हमारा करेक्ट आंसर होगा potassium permanganate. Potassium permanganate हमारा करेक्ट आंसर होगा कि जो पोटेशियम परमैंगनेट होता है वही क्या होती है भाई, लाल दवा जो कीटाणुनाशकों के रूप में प्रयुक्त होती हैं। तो अगर क्वेश्चन आ जाता है कि लाल दवा जो कीटाणुनाशकों के रूप में प्रयुक्त होती है वह क्या है, तो आप वहाँ पे आंसर क्या टिक करके आओगे, potassium permanganate. Potassium permanganate tick करके आओगे। तो इसको नोट कर लो क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार, आपके प्रीवियस ईयर में आ चुका है और इस बार भी चांस है कि आपका आ जाए। ठीक है, तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जा रहा है आपका ये क्वेश्चन कि लाल दवा जो कीटाणुनाशकों के रूप में प्रयुक्त होती है आपकी पोटेशियम परमैंगनेट। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ये भी देख लेते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे काफ़ी ज़्यादा ईजी क्वेश्चन आ गई हमारी, इजी क्वेश्चन बोल सकते हो, क्या बोल सकते हो, इजी क्वेश्चन। क्वेश्चन है रेल की पटरी धातु, रेल की पटरी किस धातु से बनी होती है बताओ। रेल की पटरी किस धातु से बनी होती है, जल्दी बताओ भाई। रेल की पटरी किस धातु से बनी होती है। तो यहाँ पे आपका काफ़ी ज़्यादा इजी आपके क्वेश्चन का ऑप्शन है। ऑप्शन है इस्पात की, तांबे की, पिटवा लोहे की, ढलवा लोहे की। तो एक बात ध्यान रखना, जब कभी भी आपका रेल की पटरी की बात करेगा ना, रेल की पटरी की बात करेगा तो उस धातु की बात करेगा ना, तो आप इस्पात मार के आना। क्या मार के आओगे, टिक इस्पात मार के आओगे। तो क्या आपका करेक्ट आंसर है भाई, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए इस, इस्पात। तो बहुत बच्चे ऐसा नहीं कि जाके कुछ और मार के आ जाओ, इस्पात। फिर से मैं बता रहा हूँ, जब रेल की पटरी की बात करें, किसकी बात करें, पटरी, रेल की पटरी की बात करें तो आप क्या टिक करके मारोगे, क्या मार के आओगे, इस्पात को मार के आओगे। समझ में आया, समझ में आया कि नहीं? हाँ या नाम बता दो भाई, समझ में आ गया हो तो बताओ कि अगर रेल की पटरी किस धातु बन, किस धातु से बनी है, अगर ये पूछ लेता है हमसे कि रेल की पटरी किस धातु से बनी हुई है, तो आप वहाँ पे बता क्या होगे, किससे बनी होती है, ये इस्पात से बनी होती है, इस्पात से, यानी हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं अपना, आगे बढ़ते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं कि हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है।
यानी कि कौन सा क्वेश्चन है उसका ऑप्शन क्या करेक्ट हो सकता है। क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन काफ़ी सिंपल सा फिर से आ गया हमारे सामने। उस ताप को बताएँ जब सेंटीग्रेड तथा फ़ारेनहाइट ताप मापी एक ही पाठ्यांक देते हैं। बताओ कि उस ताप यानी उस टेम्परेचर के बताओ जब सेंटीग्रेड और हमारा जो फ़ारेनहाइट है वो तापमापी एक ही पाठ्यांक देते हैं। चालीस डिग्री सेंटीग्रेड, माइनस एक सौ चालीस, माइनस चालीस, इक्कीस। ये मैं बता दूँ ये आपका very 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 important question है और प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन है यार। ये तो बहुत लगातार आ रहा है, यानी दबा के आ रहा है, ठीक है, तो दबा के आ रहा है, इस वजह से आपका ये काफ़ी ज़्यादा <clears throat> इंपॉर्टेंट हो जा रहा है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऑप्शन बताओ ए बी सी डी में से कौन सा सही होगा कि किस किस टेम्परेचर पे आपका सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट का जो आपका मेजरमेंट है वो सेम बताने <clears throat> बताने लगता है, ठीक है। तो इसमें से बहुत बच्चे करेक्ट आंसर दे रहे हैं। माइनस फोर्टी डिग्री क्या होगा, माइनस फोर्टी डिग्री। तो माइनस फोर्टी डिग्री ही ऐसा टेम्परेचर है जब हमारा सेंटीग्रेड तथा फ़ारेनहाइट जो होता है वो तापमापी एक ही पाठ्यांक देते हैं। तो ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन सी करेक्ट कर देते हैं भाई। ऑप्शन सी माइनस चालीस डिग्री ही हमारा करेक्ट है। इस पे हमारा डिग्री सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट तापमापी एक ही पाठ्यांक देते हैं, ठीक है। बहुत बच्चों का करेक्ट आंसर है, बहुत बच्चों का <clears throat> काफ़ी अच्छी बात है ये। आगे बढ़ते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा क्या क्वेश्चन है, आगे है डायनमो का प्रयोग कहाँ किया जाता है, बताओ। डायनमो का प्रयोग कहाँ किया जाता है? विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करने में, चुंबकीय ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने में, ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने में, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करने में। जल्दी बताओ इन चारों में से क्या ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाए कि डायनमो का प्रयोग कहाँ करते हैं। डायनमो जानते हो ना, जो जो आपके मोटर एवं जनरेटर में यूज़ होते हैं जो डायनमो, वो कहाँ पे यूज़ किए जाते हैं। <clears throat> इन चारों में से बताओ क्या ऑप्शन आपका करेक्ट होगा ए बी सी डी में से। जल्दी बताओ, के पास है पाँच सेकंड मात्र। मैं ऑप्शन भी पढ़ दिया हूँ, आप आंसर बताओ फटाक से क्या होगा इसका आंसर, क्योंकि ये सब क्वेश्चन अगर आप नहीं बता रहे हो तो यार यानी आपका कहीं ना कहीं तैयारी अच्छी नहीं चल रही है, तो इसीलिए जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर होगा आपका आंसर डी। इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर डी है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं जो हमारे डायनामो होते हैं। यानी कि हमारे क्या करते हैं, ये हमारे जो होते हैं कि यांत्रिक ऊर्जा यानी मैकेनिकल एनर्जी को ये कन्वर्ट करते हैं किसमें में, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। काफ़ी सिंपल सा था ये कि हमारा ये मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में करते हैं, जो कि हमारा जनरेटर जैसे होता है, उसके अंदर क्या होता है, यही तो होता है कि हम लोग मैकेनिकल एनर्जी को किसमें कन्वर्ट करते हैं, अपने जनरेट, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। तो इस वजह से हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा कि ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं हमारा क्या, डायनेमो। डायनेमो के बारे में आ जाता है तो ये आप करेक्ट ऑप्शन टिक करके आ जाओगे। और मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट ये सही करके आएंगे क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा सिंपल है क्वेश्चन, और ये आपका एक प्रकार से बोल सकते हो क्वेश्चन कॉमन पड़ रहा था। क्या पड़ रहा था, कॉमन। कहाँ कॉमन पड़ रहा था भाई, ये कॉमन पड़ रहा था आपके फिजिक्स। जैसे आप फिजिक्स पढ़े होगे तो वहाँ पे भी पढ़े होगे डायनेमो के बारे में, ठीक है। तो इस वजह से आपके लिए <clears throat> ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आसान हो गया होगा क्योंकि फिजिक्स में भी आपने पढ़ रखा है। अब आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है टंगस्टन। क्या है भाई, टंगस्टन कितना डिग्री सेल्सियस पर पिघलता है? टंगस्टन कितने डिग्री सेल्सियस पर पिघलता है? ऑप्शन है तीस हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड पर, तीन सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर, ऑप्शन सी है टी तीस डिग्री सेंटीग्रेड पर, ऑप्शन डी है तीन हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड पर। कितने पे पिघलता है? तो चलिए बताइए भाई, जल्दी से बताइए। यहाँ पे हमारा जैसे मान लीजिए एक बल्ब हो गया, इसके अंदर हमारा फिलामेंट हो गया। तो ये जो फिलामेंट होता है, जो चमकता है, जो जलता है, यहाँ से जब हम लोग करंट सप्लाई देते हैं तो जो ये टंगस्टन होता है इसका इतना ज़्यादा प्रतिरोध यानी बोल सकते हो रेजिस्टेंस इतना ज़्यादा होता है कि इसके अंदर हीट जलने, हीट हीट पैदा होती है। तो हीट इतना पैदा होती है कि इसकी ये लाइट एमिट करने लगता है। और इसकी जो आपकी बोल सकते हो कि पिघलने वाली जो तापमान होती है कितने सेल, बहुत ज़्यादा ये टेम्परेचर सह सकती है। तो वो टेम्परेचर कितना होता है वही हमको बताना है। तो ये <clears throat> ऑलमोस्ट बोल सकते हो तीन हज़ार से पैंतीस सौ के बीच में होता है, ठीक है। तीन हज़ार पैंतीस सौ या बत्तीस सौ के बीच में होता है। अगर इन बीच में कुछ भी आ जाता है तो टिक कर दोगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि तीन हज़ार आ गया, तो ऑप्शन डी इस वजह से हमारा करेक्ट हो जाएगा कि तीन हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड पर हमारा टंगस्टन इतना पिघल जाता है। तो टंगस्टन कहाँ यूज़ होता है ये भी आपको मैंने बता ही दिया कि जो आप अपने देखते हो कि पीले वाला बल्ब होता होगा, उस बल्ब में आप देखते होगे कि ऐसे ऐसे करके यहाँ पे बीच में होता होगा, ठीक है। यही हमारा टंगस्टन का बना होता है, ठीक है। यही चीज़ हमारा टंगस्टन का बना होता है। और इसकी मेल्टिंग पॉइंट जो होती है वो बहुत ज़्यादा हाई होती है। कितनी होती है वो? तीन हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड। तो यहीं से आप अंदाज़ा लगा सकते हो यार कि कितना ज़्यादा उसके अंदर हीट एमिट होता होगा, उसकी कितनी ज़्यादा टेम्परेचर होती होगी, ठीक है। तो ऑप्शन डी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नाउ आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भी देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई क्या है, जो कि हमारा आसान सा है। चंद्र ग्रहण में, चंद्र चंद्र ग्रहण में यानी सो मून एक्लिप्स, सोलर एक्लिप्स नहीं मून एक्लिप्स में <clears throat> चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच रहता है, चंद्रमा और सूर्य के बीच पृथ्वी रहती है, सूर्य पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में रहता है, इनमें से कोई नहीं। ध्यान से सुनना ऑप्शन। चंद्रमा जो होता है वो सूर्य और पृथ्वी के बीच में रहता है चंद्र ग्रहण में, कि जो चंद्रमा होता है चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी रहती है, कि सूर्य पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में रहता है, कि इनमें से कोई नहीं। तो मैं आपको बता दूँ <clears throat> एक बेसिक सा फंडा कि चंद्र ग्रहण में क्या होता है। चंद्र ग्रहण में क्या होता है कि जो हमारे चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी आ जाती है। जैसे हमारा बना देते हैं यहाँ पे एक चंद्रमा हो जाए, ये हो गया हमारा चंद्रमा, ये हो गया सूर्य, क्या हो गया सूर्य, ठीक है, और यहीं बीच में हमारी आ जाती है पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी रहती है। तो ऐसा ही कुछ कंडीशन रहता है हमारा, ऐसा ही कंडीशन हमारा कुछ रहता है किसमें, सूर्य चंद्र ग्रहण में चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी आ जाती है। तो ऑप्शन बी देख लेते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, चंद्रमा और सूर्य के बीच पृथ्वी रहती है। तो ये हमारा हो गया करेक्ट आंसर हो गया कि चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी रहती है। तो बहुत बच्चों का करेक्ट आंसर है और इसी के साथ हमारा ये भी क्वेश्चन ओवर हुआ। ना आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं फटाक से, ज़्यादा टाइम नहीं है अपने पास। देख लेते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है स्टील एवं रबड़ में कौन अधिक प्रत्यास्थ है? बताओ, स्टील एवं रबड़ में कौन अधिक प्रत्यास्थ है? ऑप्शन ए है स्टील, ऑप्शन बी है रबड़, ऑप्शन सी है दोनों, ऑप्शन डी है कोई नहीं। बताओ स्टील और रबड़ में कौन अधिक प्रत्यास्थ है? ऑप्शन ए है स्टील, रबड़, दोनों, कोई नहीं। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपके पास है पाँच सेकंड मात्र, और कई बच्चे तो करेक्ट आंसर देना स्टार्ट भी कर दिए हैं। जल्दी बताओ भाई, जल्दी बताओ इसमें से क्या करेक्ट आंसर होगा आपका? स्टील होगा कि रबड़ होगा कि दोनों होगा कि कोई नहीं? स्टील एवं रबड़ में कौन अधिक प्रत्यास्थ है? तो इसका करेक्ट आंसर आप जल्दी से जल्दी बताओ, काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। बताओ यार, इतने सिंपल सिंपल क्वेश्चन आपको बताने ही पड़ेंगे। अब आप बोलो कि प्रत्यास्थ का मतलब ही हमको नहीं पता, तो ये तो बहुत घटिया वाला मजाक हो जाएगा यार कि आपको प्रत्यास्थ का मतलब ही नहीं पता। तो जल्दी बताओ आंसर क्या होगा, स्टील होगा कि रबड़ होगा कि दोनों की कोई नहीं? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ भाई इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर होगा, इसका आंसर है स्टील, ठीक है, इसका आंसर क्या है? Steel, option A.
ठीक है, तो स्टील जो होता है वही रबड़ से ज़्यादा प्रत्यास्थ होता है। तो हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है, स्टील। कितने बच्चों का सही था आप बताओ भाई, देख लेते हैं। <clears throat> ऑप्शन ए बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं स्टील और रबड़ में सबसे ज़्यादा प्रत्यास्थ हमारा स्टील का होता है। ऑप्शन ए करेक्ट है। हम आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो भी थोड़ा एक बार नज़र लगा लेते हैं भाई, क्या है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्विच लगाए जाते हैं। क्वेश्चन क्या है? स्विच लगाए जाते हैं ठंडे तार में, गर्म तार में, अर्थ तार में, कभी ठंडे तार में, कभी अर्थ तार में। जल्दी बताओ, काफ़ी इजी क्वेश्चन है कि स्विच कहाँ लगाए जाते हैं। जो स्विच होते हैं वो ठंडे तार में लगाए जाते हैं कि गर्म तार, कि अर्थ तार, कि कभी ठंडे तार में, कभी गर्म तार में, बताओ। इजी क्वेश्चन है भाई। <clears throat> थोड़ा सा यहाँ से आप लोग नोटिस कर रहे हो कि आपकी फिजिक्स के भी टॉपिक हल्के हल्के कॉमन बैठ रहे हैं अभी, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके ऐड किए गए हैं आज, आज के सेशन में। ठीक है, जल्दी बताओ कि स्विच लगाए जाते हैं ठंडे तार में, गर्म तार में, अर्थ तार में, कभी ठंडे तार में, कभी अर्थ तार में। ए बी सी डी में से क्या ऑप्शन करेक्ट होगा? तो जी हाँ, बहुत सारे बच्चे सही आंसर दे रहे हैं कि गर्म तार में। गर्म तार में सही ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर है कि गर्म तार में, गर्म तार में। तो स्विच हम हमेशा गर्म तार में ही लगाते हैं मैक्सिमम ऑफ द केस। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? <clears throat> गर्म तार, option B. Option B is correct for this question और man and most of the student is answering right. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हमारा आगे क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं। आगे क्वेश्चन क्या है वो भी देख लेते हैं भाई। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है उस तारामंडल का क्या नाम है जो आकाश में प्रश्नवाचक चिन्ह जैसा दिखाई पड़ता है। जो हमारा प्रश्नवाचक चिन्ह जैसा दिखाई देता है। ठीक है, प्रश्नवाचक चिन्ह हमारा कैसा होता है भाई? ऐसा ही होता है। ठीक है, उस तारामंडल का क्या नाम है, यानी वो तारा का जो कलेक्शन, आप बहुत जगह देखे होंगे ना, तारा ऐसे ऐसे कहीं रहेगा, बहुत ज़्यादा कलेक्शन रहेगा, वो तारामंडल है। उस तारे मंडल का क्या नाम है जो कि हमारा कुछ ऐसा दिखता है। मैं आपको डिज़ाइन कर देता हूँ, कुछ ऐसा दिखता है, क्योंकि आप नोटिस कर रहे होगे कि ये देखो, ये हमारा ध्यान से देखोगे तो ये प्रश्नवाचक चिन्ह जैसा दिख रहा है। तो ऑप्शन है आपका सप्तऋषि, वृश्चिक, ओरियन, कृतिका। कृतिका, बताओ भाई इन चारों में से क्या ऑप्शन आपका सही है, बताओ कि कौन सा तारामंडल ऐसा है जो कि आकाश में प्रश्नवाचक चिन्ह जैसा दिखाई देता है। सप्तऋषि है कि वृश्चिक है कि ओरियन है कि कृतिका है, जल्दी बताओ।
जल्दी बताओ भाई, टाइम ज़्यादा नहीं है, टाइम तो है ही नहीं। अगर आप सोच रहे हो कि टाइम है कि आपको होगा ये सब तो याद करने वाले क्वेश्चन है, इसमें क्या सोच रहे हो? ए बी सी डी में से बताओ क्या आंसर है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option A, option A is correct. Option क्या है? ए हमारा करेक्ट ऑप्शन है, सप्तऋषि। तो सप्तऋषि ही हमारे तारे मंडल हैं जो कि आकाश में प्रश्नवाचक चिन्ह जैसा दिखाई देते हैं। मैं यहाँ पे एक बार अभी बनाया था, फिर से बना देता हूँ। ये लगभग लगभग ऐसे ही दिखते हैं आपके, आप नोटिस करोगे तो ऐसे ही दिखेंगे। अब यहाँ पे आप एक ट्रेंड नोटिस करोगे कि ये थोड़ा यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह जैसे दिख रहे हैं, तो इसीलिए इसको कंसीडर किया गया है हमारा प्रश्नवाचक चिन्ह जैसा हमारा सप्तऋषि दिखता है तारामंडल। तो हमारा ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आगे बढ़ते हैं इसी के साथ, जो कि हमारा क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। नो क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं एक बार। हम्म, क्वेश्चन है, एक ग्राम कोयला के जलने से निर्मुक्त ऊर्जा की मात्रा होती है दस जूल, साढ़े तीन सौ जूल, सात सौ जूल, एक हज़ार जूल। बताओ कि जैसे हम लोग एक ग्राम अपना कोयला <coughs> जला रहे हैं तो उसमें से निर्मुक्त ऊर्जा की मात्रा कितनी होगी? दस जूल, साढ़े तीन सौ जूल, सात सौ जूल, एक हज़ार जूल। अगर आप देखो, मैंने पहले ही बताया कि मैं न्यूमेरिकल यहाँ नहीं सॉल्व कराना चाहता, ठीक है। अगर लेकिन, लेकिन अगर आप चाहते हो कि जो क्वेश्चन आ गया उसका मैं न्यूमेरिक यहाँ सॉल्व करा दूँ, तो आप मेक श्योर आप कमेंट करो, क्योंकि यार जब कमेंट करोगे तभी तो मुझे पता चलेगा, क्योंकि मैक्सिमम ऑफ द बच्चे जो हमारे बैच से जुड़े हुए हैं, जो हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े हैं, वो काफ़ी टैलेंटेड हैं, उन लोग को पहले से ही आते हैं, वो बस रिवीजन करते हैं अपना अच्छे से, ठीक है। तो अगर लेकिन मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर आप बता देते हो तो मैं अगले लेक्चर से अपना कंटिन्यू करूँगा कि मैं अच्छे से आपका यहाँ पे ही अपना डिस्क पूरा डिस्क्राइब कर दूँ क्वेश्चन जो भी है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा करेक्ट है जल्दी बता दो भाई। दस जूल होगा कि साढ़े तीन सौ जूल होगा कि सात सौ जूल होगा कि एक हज़ार जूल होगा, इन चारों में से बताओ, इन चारों में से बताओ क्या आपका ऑप्शन करेक्ट होगा। दस जूल, साढ़े तीन सौ जूल, सात सौ जूल, एक हज़ार जूल। तो इसमें से करेक्ट आंसर है हमारा साढ़े तीन सौ जूल, ठीक है। साढ़े तीन सौ जूल हमारा करेक्ट आंसर है, साढ़े तीन सौ जूल। तो अगर हम लोग एक ग्राम कोयला जला रहे हैं, एक ग्राम कोयला जला रहे हैं, तो इसमें से निर्मुक्त ऊर्जा की मात्रा साढ़े तीन सौ जूल होगी। कितनी होगी? साढ़े तीन सौ जूल, थ्री फिफ्टी जूल। कितने बच्चों का सही था आप जल्दी से बता दो भाई, कितने बच्चों का सही था आप जल्दी से बता दो, ईमानदारी से बताना, ईमानदारी से बताना कि कितने बच्चों का सही था कि साढ़े तीन सौ जूल उनका आया हुआ था, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है <clears throat> और न्यूमेरिक बेस्ड है भाई पहली बात, तो ये सब काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं। तो होपफुली आज का सेशन तो आपको बहुत ज़्यादा एंजॉय किए होंगे। नाउ आगे अपना एक बार देख लेते हैं क्या है हमारा ये एप्लीकेशन, ठीक है। इससे ऑसम एप्लीकेशन आपको कहीं नहीं मिलेगा, Pandey ji technical. आप जाओ डाउनलोड करो, फाइव स्टार की रेटिंग दो और इसके अंदर आपको बहुत चीज़ें मिलेंगे, जैसे free classes, paid classes, live classes, PDF notes, live test. तो बहुत चीज़ें आपको मिल रही हैं। तो मेक श्योर आप जाओ, अच्छे से डाउनलोड करो और उसको यूज़ करो, क्योंकि इसके अंदर जो बैचेस के प्राइसेस हैं जैसे नाइन्टी नाइन रुपीज़ के हैं, वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ के हैं, तो इतने अफोर्डेबल में आपको मिल रहा है। तो आप मेक श्योर वहाँ जाओ और अच्छे से डाउनलोड करो और अपना टॉप गवर्नमेंट कॉलेज को अवेल करो, ठीक है। इस चांस को मिस तो ना ही करो तो ही बेहतर होगा। तो होपफुली आपका आज का ये सेशन काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहा होगा और काफ़ी ज़्यादा आपके लिए यूज़फुल आगे होगा, क्योंकि यहाँ पे जितने भी सारे क्वेश्चन हैं सारे के सारे आपके प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन हैं और काफ़ी ज़्यादा हम लोगों ने स्टैटिस्टिक्स यूज़ करके, ठीक है, जो पैटर्न है क्वेश्चन का उसको यूज़ करके हम लोगों ने आज का सेशन बनाया था। आप यहाँ पे देख सकते हो आज हम लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए, बहुत सारे क्वेश्चन, और ये सब क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो जितना भी आपने आज क्वेश्चन पढ़ा वो सब काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था और आपको बहुत ज़्यादा मज़ा भी आया होगा। तो ठीक है यार, thank you बहुत ज़्यादा अभी तक जो जो सेशन में बने हुए थे बहुत ज़्यादा thank you, ठीक है। ऐसे ही ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करो, ठीक है, लाइक तो ज़रूर से ज़रूर करो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, Pandey ji technical एप्लीकेशन को डाउनलोड कर दो। यही तीन चार चीज़ें हैं जो हम लोग चाहते हैं कि आप करो, क्योंकि आप ये सब करोगे तो हम लोग को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो मेरा नाम, मेरा नाम तो दिव्यांश शुक्ला है, आपको पता ही होगा क्या है, दिव्यांश शुक्ला, ठीक है, दिव्यांश शुक्ला मेरा नाम है। तो ठीक है, धन्यवाद। इसी के साथ आज का लेक्चर ख़त्म करते हैं। होपफुली आपको आज के लेक्चर में बहुत ज़्यादा मज़ा आया होगा, और अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो मेक श्योर आप कमेंट करो, ठीक है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।